हाई दोस्तो असलाव लिकूम कैसे है आप लोग मेरा नभी ले आज मेरे पास है एपल वॉच सीरीज 9 सेलुलर वाली साती है नाइकी स्पोर्ट्स बैंड जो के रीसाइकल मतीरियल से बना है और आपल वॉच को कार्बन न्यूट्रल होने में मदद करता है तो आज इस वॉच कि हम अन्बॉक्सिंग करेंगे एक रिव्यू करेंगे और यह वॉच मैंने अपने हाथ में पह नहीं है क्योंकि मैं इसको इसको इस्तमाल करना चाहता था आपको अपना उपीनिन देने के पहले लेकिन मैं आपका एंबॉक्सिंग एक्स्पिरिंस खराब नहीं करूंगा व कारबन न्यूटर होने की उसका एक आपको सिंबल लेग नहीं है क्योंकि इस बार के आपल वॉच्छ इस भी काफी जादा कारबन न्यूटरल है पहले के मुकाबल है बैक साइट पर देखेंगे तो इसकी सारी इंफोमेशन दीवी है कि यह एक एपल वॉच सीरीज 9 है 45 mm है सिम्पल अची यहाँ पे विना प्लास्टिक के यूज की इसको इस तरह के से लिफ्ट करो शांतर लो जांप इस इसको उपन कर लो यहां पर सारे आपके sports band, sport loop सब कुछ है अब इसको रखते side में तो यहां पर दो चीज हम को मिलती है दो boxes मिलते है एक watch है और यह दूसरा band है और यह जो band है watch का या strap है इसको sports loop बोलता है आपको बता रहा हूँ कि box packaging कैसी होते है ताके unboxing experience आप भी देख सके कैसा होता है अब इस loop को बाद में check out करते है पहले watch देखते है तो watch यहां पर देख सकते है midnight aluminum case के साथ 45 M series 9 यहां पर दो side पे seal लगी भी है दोनों को pull करके प्रेक करना है watch आई box से बाहर अब यहां पर दो चीज़े है सबसे पहले यह watch है जो इस तरीके के packaging में है और दूसरी चीज़ है यहां पर इस watch के लिए एक charger 9 और यह देख सकते है आप aluminum में midnight midnight याने की black color अभी sport loop जो इसके आद आया है इसको लगाना बहुत ही simple होता है इस तरीके से आप push करना है अंदर और यह install हो जाता है और निकालना जो होता है यहां पे बटन होता है उसको प्रेस करके आप निकाल देते मैं इन लोगों के निकालना है और यहां पर photo देखके आप समझी होंगे कि इस सारे recycle material से बना हुआ है open कर देते है इसको same packaging है सब कुछ सारा कुछ same है और यह थोड़ा fancy और थोड़ा attractive बनाने की यहां पर कोशिश की है तो sports हो अगरा में आप जाधा interested है तो इसको definitely आप use करना चाहेंगे और य सबसे बहले आइफोन खरी लो उसके बाद watch का यह नीची वाला बटन है इसको प्रेस करके रखिए watch पे आपल लोगों आ जाएगा और उसके बाद watch की यह वाली setup screen आएगी और इसमें आपको क्या करना है बस अपने आइफोन को इस वाच के नजदीक लेके आना है और यहां आइफोन के प्रिफरेंस चूस कर लो में राइट पर पहनता हूं डिजिल क्राउंड का ओरियंटेशन चूस कर लो यह भी मैं टॉप पे चाहता हूं और उसके बाद बस आपको अपनी apple watch एक नमल आइफोन जिसे आप सेट करते हो वैसी सेट करना होता है अपनी watch है ready to use सबस crystal glass आता है जो मेरे series 7 वाली में गोल्ड कलर वाली में या titanium वाली होती इस apple watch अल्टर है तो इसमें भी sapphire crystal glass आता है लेकिन इसमें आपको ionex glass मिलता है आपको या पर digital crown देखने मिलता है microphone का hole है उसके बाद उमें बटन है और opposite side पर आपको speaker grill रेखने मिलता है और series 7, series 8 से compare करेंगे तो सेम ही लगेगी आपको watch case दोनों के देख सकते है अब exactly same है यह watch भी बाकी सारी apple watch इस तरह 50 मिटर तक पानी में आप लेके जा सकते हो तो regular यह ip68 वाली rating नहीं है काफी deep water में आप इसके साथ swim कर सकते हो और जो मैंने nike band लिया इसके साथ यह काफी comfortable fit के साथ आता है वेरिंग जो इसका process है वो भी बहुत simple है easy to wear है और waterproof भी है आपको कोई problem नहीं आईगी और देखने में भी काफी stylish है और sports loop जो आया है watch के साथ यह मैंने अपने series 7 पर लगा यह भी देख सकते हैं बहुत ही comfortable भी है और बहुत ही stylish भी है तो आपको work पर पहनना है या किसी occasion पर यह पहन सकते हो always on mode में 1 arts पर जाता है बिल्कुँ series 7, series 8 जैसे ही और display का size भी same है 45 mm की watch है लेकर हम outdoor brightness के बात करें तो पुरानी apple watches के अंदर 1000 nits की brightness मिलती थी आपको इस वाले में मिलती है 2000 nits की brightness और 2000 nits की brightness उतनी है जितनी apple watch ultra 1 में आपको देखने मिलती थी तो काफी सही रहता है मतलब outdoors में आप जाएंगे तो visibility में कोई issue आता ही नहीं है और OLED panel है तो एकदम crisp clear रहते है और high resolution का display होता है इसका performance में यहां पे major improvement apple ने किया एक नए chipset के साथ जो कि है इनका S9 chip या S9 chip जिसको गोलते है इस नए chipset के साथ सारे जो process है watch जो कुछ भी आप करते हो वो जो है पहले के बुकाबले आपको ज्यादा fast देखने मिलेंगे और यह जो नया chipset है इसके अंदर efficiency भी जो है आपल ने बढ़ाया है अब आप लोग को लगेगा के भाई battery life तो सेम है पुरानी watch में भी 18 hours थी इसमें भी 18 hours है तो efficiency कहां बढ़ाया है क्योंके यह watch का जो display है यह 2000 nits तक जा सकता है लेगिन फिर भी same battery life निकाल के दे सकता है जो पुरानी generation watch निकाल के देती है यहीं पे उसकी efficiency जो है काम आती है तब से पहली चीज है on device Siri अब internet connection ना भी हो तब भी आप Siri की जो request है वो on device process कर सकते open workout mode देख सकते आप कितना fast और instantly इसने यहां पे action ले लिया which is the fastest train in the world देख सकते आप कितना instantly इसने यहां पे web search का result दिखा है एक बार हिंदी में भी try करके देखते है दुनिया का सबसे लंबा tunnel कौन सा है तो यहां पे देख सकते है हिंदी में इसने search result भी मुझे ढूण के दे दिया लेकिन बोलके नहीं सुना रहा है अगली चीज जो यहां पे improve किया है वो है इसके अंदर second generation का ultra wideband chipset तब इससे कोई भी अगर आपको device ढूणना है तो ज्यादा precision finding आप कर सकते हो लेकिन जब यह precision finding मैंने try किया अपनी वॉच्पर देखी क्या होता है यहां पे हमको जाना है और इस पर प्रेस नहों करके रखना है और यहां पे हमारा जो iPhone है यह पिंग हो जाता है और इसको द लगते हो तो आपको timer set करना है कुछ और चीज करनी है सारी चीज़े इससे possible है बहुसतरा लोग accessibility के जरिए से पुरानी watches में भी यह कर रहे है लेकिन इसमें यह चीज आपको डिरेक्ली देखने मिल जाए और watch अल्टरा 2 में भी देखने मिलेगी यह लेकिन यह अभी फिलाल और नया क्या है तो यहां पर carbon neutral होने पर बहुत आपने ध्यान दिया है इस trap से ही आपको पता चल जाएगी यह चीज और नया यहां पर pink color आया है बाकी सारे colors पहले के watches में थे इस लोड़ watch OS 10 के बारे बात करें तो इसमें काफी सारे changes आये है कुछ नए watch faces आपको देखने मिलेंगे digital crown को press करते ही आप menu में enter हो जाएंगे और इसको ऐसे rotate करेंगे तो उपन नीचे इस side button को press करने पे आपका जो control center है वो open हो जाएगा और आपस प्रेस करेंगे तो चला जाएगा notification देखना तो top से bottom की तरह swipe कीजिए और यहां पे आप notifications आपके देख सकते हैं और recently open application देखने के लिए आपको यहां पे double tap करना है watch face के उपर अगर आप इस तरीके से जो है digital ground को घुमाएंगे तो यहां पे widgets आपको देखने मिल जाएंगे सारे watchOS 10 आप अपने पुरानी Apple watches के उपर भी update कर सकते है health features के अंदर आपको activity type मिलता है जो आपके daily calories, standing hours और move goal को बताएगा आपको फिर आपका heart rate scanner आपको मिल जाता है इसके अंदर जो आपके beats per minute आपको measure करके बताएगा इसमें आपको cycle tracking भी मिलती है for ladies, spo2 भी आपको देखने मिलता है जिससे आप अपना blood oxygen level वगरा measure कर सकते हो और आपको ECG भी देखने मिलता है जो पुराने watches के अंदर भी मौझूद था health features के मामले में यापके कोई भी चीज नहीं add Apple ने नहीं किया है sports mode की बात करें तो वो तो आप जानते ही है जो Apple watches में regular आते है वो सारे sports mode यहाँ पर आपको इस watch में भी देखने मिल जाएंगे अब battery life की बात करते है तो यहाँ पर वही 18 hours की battery life है जो regular Apple watches जितनी होती series 7, series 6, series 8 सब में देखने मिलती है वही battery life है जैसे मैं आपको बता है पड़ा efficiency बड़ी है chipset की क्योंकि यहाँ पर brightness जाता है बड़ battery life सेम रखा है लेकि मेरा एक opinion ऐसा है कि 18 hours की battery life और 2,000 nits की battery life से अच्छा 1000 nits की brightness और 36 hours की battery life जो कि हमको Apple watch अल्टरा पर देखने मिलती है वो मिलती तो अच्छा होता बागी गाइस Bluetooth calling और साथ ही LTE calling यानि कि आप cellular network भी इस watch पर set कर सकते है याँ पर देख रहे आप mobile data का यहाँ पर एक symbol है यह क्योंकि cellular वाली watch है इस पर cellular network चलेगा यानि कि जो number आपके phone में है वो number आप इससे पर भी set कर सकते है और phone घर पे चोड़के जाके आप कही jogging पे ज GPS वाली watch के लिए और 41 mm उन लोगों को लेना चाहिए जिनके wrist बहुत पतले है लेडीज के लिए भी अच्छी इरती है और 44,900 रूपीज अगर आपको आपको watch मिल जाएगी यही size है जो मेरे हाथ में पेना है और यह जादा सही size है बहुत सारी girls भी इसको prefer करती है क्योंकि इ यह सालो साल टिकती है क्योंकि इसके sides भी काफी सही है खुबसूरती भी है और जो glass है यह भी आपको ज्यादा मजबूत देखने मिलते है आप scratches नहीं आते बिल्कुल इस पर तो यह 21 mm के आपको मिलेगी 70,900 और इसमें cellular ही आती है और 45 mm के आपको मिलेगी 75,900 इसमें भी सिफ cellular ही आती है अब भेरा verdict इसके उपर क्या है तो apple हर साल एक नहीं apple watch और अभी पिछले साल से जो है watch ultra भी निकाल रहा है हर साल आपको apple watch अपग्रेड करने की जरूत नहीं है अगर आपके पास series 6 है series 7 है series 8 है तो आपको अपग्रेड करने की जरूत तो नहीं है definitely नहीं लेकिन काफी साल तक आपको अच्छे से service देगी और health के ऊपर ध्यान देना चाहते हो थोड़े notification manage करना है तब भी ये watch अच्छी है पाकि आप बताए दोस्तों कैसी लगी आपको apple watch series 9 क्या आप इसको लेना चाहेंगे नेना चाहेंगे आपको कोई watch का comparison देखना है तो मुझे comment करके